नमस्कार दोस्तों, मैं मुकेश आपका फिर से स्वागत करता हूं SUR SANGAM में। दोस्तों आज हम सीखेंगे श्री गोवर्धन जी महाराज का एक भजन है, छटा तेरी तीन लोक से न्यारी है श्री गोवर्धन महाराज। तो दोस्तों इसको बजाने के लिए जो हम सुर यूज करेंगे, सा रे गा कोमल मा पा, पांच सुर तो ये है और एक सुर मंद्र सप्तक का, that is नी शुद्ध। तो ये हो गए हमारे छह सुर, यानी तीन सुर ये और तीन सुर ये। और दोस्तों मैं आपको भजन के बारे में एक छोटी सी जानकारी जरूर आपको शेयर करना चाहूंगा। आप देखेंगे कि एक ही भजन होता है और उस भजन को जब चार लोग गाते हैं तो आप देखेंगे कि वो थोड़ा थोड़ा वेरिएशन उसके अंदर डालते हैं। अब होता क्या है कि हम लोग तो इंसान एक हैं और भजन हमारे सामने चार हो गए। जब हम चारों भजनों को सुनते हैं तो हम ये कहते हैं कि सर इसका सुर तो आपने ये बताया है, लेकिन इस भजन के अंदर तो ये सुर लगना चाहिए। तो दोस्तों ये क्या होता है कि ये खुद का एक वेरिएशन होता है। आप अपना एक स्टाइल म्यूजिक के अंदर देना चाहते हैं तो वो स्टाइल उस म्यूजिक के अंदर लग जाता है। कोई भी सिंगर है, मैंने आपको ध्यान हो तो पिछले ही वीडियो के अंदर ये बात किया था कि म्यूजिक का सेंस, आपका सेंस, उस समय वो सिंगर का सेंस क्या काम करता है, वो क्या स्टाइल उसके अंदर देना चाहता है, कौन से सुर के अंदर उसमें एक कण लगा देगा, कहीं पे थोड़ा टच लगा देगा। तो वो जो चीज है उस चीज के हिसाब से आप कतई ही कंफ्यूज ना हो। कहते हैं ना कि सुनो सबकी और करो मन की। तो मेरे दोस्तों सबके सुनो, लेकिन जो आपको बेस्ट लगे, देखिए सबकी सुनो लेकिन जो आपको बेस्ट लगे उसको फॉलो करो। चार भजन आपने, एक ही भजन को चार सिंगर्स ने गाया है अलग अलग, ठीक है। तो ऐसे सिचुएशन में आपने कंफ्यूज नहीं होना है और कोई भी एक भजन जो आपको लगता है कि ये मुझे अच्छा लगता है आप उसको तैयार करें। मैं तो यही करता हूं, अब आपकी मर्जी है। तो हम इस भजन पे आते हैं, छटा तेरी तीन लोक से न्यारी है गोवर्धन महाराज। तो इसकी शुरुआत यहां से होती है, छटा तेरी तीन लोक से न्यारी है गोवर्धन महाराज, छटा तेरी तीन लोक से न्यारी गोवर्धन महाराज। अब इसको पहले समझ लेते हैं। छठा तेरी सा सा नी सा, छठा तेरी सा सा नी, छठा तेरी तीन सारे तीन लोक से न्यारी न्यारी रे सा न्यारी है, सारे मागा है। ये इसमें जो स्टाइल है ना, यही बस काम की चीज है। न्यारी है गोवर्धन महाराज, गोवर गोवर रे मा गोवर्धन महाराज। तो इसमें जो रेमा का पैटर्न है वो दो बार हुआ है, रे मा रे मा गा रे सा नी सा। देखिए वापस, छठा तेरी तीन लोक से न्यारी है गोवर्धन महाराज। आगे है गोवर्धन महाराज राज है गोवर्धन महाराज। अब ये जो लाइन है ना, इसको देखना हम किस प्रकार से अलग अलग कर सकते हैं, इस चीज के ऊपर ध्यान देना। ये इसी भजन के लिए नहीं है, जहां कहीं भी आप भजन गा रहे हैं उस भजन के अंदर आप वेरिएशन डालने की कोशिश करें अपने हिसाब से। लेकिन मैं फिर आपको वही रिपीट करूंगा कि जो भी कोशिश करते हैं वो अच्छी हो, खराब ना लगे। पता चले कि आप वेरिएशन कर रहे हैं, सामने वाले क्या कर रहा है, वो चीज नहीं होनी चाहिए। चालू करें धीरे धीरे, थोड़ा थोड़ा। तो देखते हैं, गोवर्धन महाराज राज है गोवर्धन महाराज, रे मा पा मा गा रे सा नी सा, गोवर्धन महाराज राज है, राज है गोवर्धन महाराज। ऐसा भी कर सकते हैं, गोवर्धन महाराज राज है गोवर्धन महाराज, छठा तेरी तीन लोक से न्यारी है गोवर्धन महाराज।
अब इसमें देखो एक वेरिएशन हम क्या कर सकते हैं कि हमने जो गा कोमल यूज कर रहे हैं इसकी जगह गा शुद्ध का भी यूज कर सकते हैं। देखिए कैसे। अरे गोवर्धन महाराज राज है, गोवर्धन महाराज छठा रे तेरी तीन लोक से। क्या हुआ, मैंने गा शुद्ध भी यूज कर लिया। अरे गोवर्धन महाराज राज है, गोवर्धन महाराज छठा तेरी तीन लोक से न्यारी है, गोवर्धन महाराज। ठीक है, तो आपको इस जगह पे कंफ्यूज नहीं होना है। मैं आपका कंफ्यूजन क्रिएट करने के लिए ये सब नहीं बता रहा हूं। आपकी जो क्वालिटी है उसको मतलब कि ज्यादा फैलाने की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। तो आप इस चीज पे कंफ्यूज ना हो। आप चाहें तो गा कोमल से लगाएं, चाहे गा शुद्ध से लगाएं। तो मैं दोनों पैटर्न को रिपीट कर देता हूं, आपको और अच्छे से समझ आ जाएगा। छठा तेरी तीन लोक से प्यारी है, गोवर्धन महाराज छठा तेरी तीन लोक से प्यारी है, गोवर्धन महाराज। अरे गोवर्धन महाराज राज है, गोवर्धन महाराज। दूसरा पैटर्न, गोवर्धन महाराज राज है, गोवर्धन महाराज छठा रे तेरी तीन लोक से प्यारी है, गोवर्धन महाराज। और ज्यादा कंफ्यूजन होना तो दोनों पैटर्न को बजाओ, एक बार में गा कोमल वाले पैटर्न को बजाइए, एक बार में गा शुद्ध वाले पैटर्न को बजाइए। और अंतरा बहुत आसान है, अंतरा में एक लाइन और तैयार करनी है, फिर वही पैटर्न चालू हो जाएगा। करो श्रीमान मानसी गंगा स्नान, कुछ भी नहीं है, सिंपल। करो श्री मानसी गंगा स्नान, रे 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 सा रे म ग रे सा नी सा। बस ये वही पैटर्न है कोमल वाला जो हम पहले कर चुके हैं। तो भजन बहुत आसान है। अब इसको बताने के पीछे रीजन ये है मेरे दोस्तों, इसका जो बीट है ना और इसके जो आनंद की जो सीमा है वो बहुत ही सॉलिड है। अरे करो श्री मानसी गंगा स्नान, करो फिर चकलेश्वर का ध्यान, कान घाटी में दधि को दान। और फिर वही पैटर्न चालू हो जाएगा।
करो परिक्रमा की तैयारी है गोवर्धन महाराज, छटा तेरी तीन लोक से न्यारी है गोवर्धन महाराज। गोवर्धन महाराज राज है गोवर्धन महाराज। ऐसा भी किया जा सकता है, गा रे मा गा रे सा नी सा। देखिए कैसे, अरे गोवर्धन महाराज राज है गोवर्धन महाराज, गोवर्धन महाराज, गा रे मा गा रे सा नी सा। और अगला पैटर्न मैं एक बार और बता देता हूं। अरे गोवर्धन महाराज राज है गोवर्धन महाराज, छटा तेरी तीन लोक से न्यारी है गोवर्धन महाराज। धन्यवाद दोस्तों, आप इसको तैयार करें। और ऐसा नहीं है क्योंकि ये कुछ एक भजन ऐसे होते हैं दोस्तों जिनको अगर हम तैयार कर लेते हैं तो हमारा जो कलेक्शन है ना वो बहुत जल्दी बढ़ता है। देखिए अच्छे भजन होते ही हैं, लेकिन आप देखेंगे कि किसी भी कार्यक्रम में हम जाते हैं तो कोशिश ये करो कि बीच बीच में इस प्रकार के भजन है तो इसमें देखिए आप देखेंगे बजाने में भी आसानी है क्योंकि 5 या 6 सुर हैं और बीट भी बहुत प्यारी है, गोवर्धन जी का भजन है। तो बस एंजॉय करें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। और कोई इश्यू हो तो कमेंट में जरूर लिख दें। आप कंजूसी बहुत करते हैं कमेंट में लिखने की, पता नहीं नाराजगी जो भी हो, लेकिन दोस्तों बस रियाज करते रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। धन्यवाद।